नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे सहारा इंडिया रिफंड से जुड़ी हालिया जानकारियों पर। जैसे कि आप जानते हैं, मन्नी सुप्रीम कोर्ट में सहारा मामले की सुनवाई चल रही है। अगले कुछ दिनों में नई सुनवाई होने वाली है, जिसमें कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा होगी। लेकिन अभी तक पोर्टल पर रिफंड से संबंधित कोई अपडेट नहीं आया है। हम जानते हैं कि 5 नवंबर को एक महत्वपूर्ण सुनवाई होनी है। इस दौरान हमें उम्मीद है कि सभी निवेशकों को पोर्टल के जरिए रिफंड की प्रक्रिया में कोई ना कोई प्रगति देखने को मिलेगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार रिफंड के लिए एक पोर्टल तैयार किया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से निवेशकों को रिफंड प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी जाएगी। हालाँकि अभी तक कुछ लोग चिंतित हैं क्योंकि उनकी राशि का भुगतान समय पर नहीं हो रहा है। सरकार ने भी इस पर ध्यान देने का आश्वासन दिया है। सुनवाई में ये भी चर्चा हो रही है कि निवेशकों को उनके पैसे वापस देने के लिए किस प्रकार की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। रिफंड के लिए जो प्रक्रिया निर्धारित की गई है, उसके तहत पहले दस हज़ार रुपये तक के निवेशकों को प्राथमिकता दी जाएगी। हम सभी को ये भी ध्यान रखना चाहिए कि सहारा इंडिया के मामले में बहुत से लोग अपने पैसे की वापसी के लिए लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं। अगर आपको कंपनी ने विभिन्न निवेशकों योजना पेश की, जैसे कि सहारा लॉटरी, जीवन बीमा और अन्य वित्तीय उत्पाद। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने सहारा इंडिया को निवेशकों को रिफंड देने का आदेश दिया। यह आदेश निवेशकों के लिए राहत की खबर है। अब निवेश निवेशक अपनी मेहनत की कमाई वापस पा सकते हैं। रिफंड के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया सरल है। आपको अपने दस्तावेजों के साथ आवेदन फॉर्म भरना होगा। पहले चरण में आपके रिफंड फॉर्म भरकर जमा करना होगा। दूसरे चरण में अपनी कंपनी आपके आवेदन की जांच करेगी और तय करेगी कि आपको कितना रिफंड मिल सकता है। प्रक्रिया पूरी होने के बाद रिफंड आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाएगा। कई निवेशकों अपने अनुभव साझा करते हैं कि कैसे उन्होंने अपनी पूंजी को खोई और अब कैसे रिफंड पाने की उम्मीद जगी है। एक निवेशक ने बताया कि उसने 10 साल पहले निवेश किया था और अब रिफंड की प्रक्रिया को लेकर उम्मीद रखता है। सरकार ने निवेशकों की मदद के लिए कई कदम उठाए हैं। रिफंड प्रक्रिया को सुचारू बनाने के लिए नीतियाँ बनाई जा रही है। सहारा इंडिया की वर्तमान स्थिति पर चर्चा करें और रिफंड के संभवित समय पर विचार करने की कोशिश किए जा रहे हैं।
सहारा इंडिया भविष्य में नई योजना को पेश करने की योजना बना रहा है, जो निवेशक के लिए फायदेमंद हो सकता है। आज हमने सहारा इंडिया रिफंड प्रक्रिया के बारे में चर्चा की। निवेशकों को अपने अधिकारों के प्रति जागरूक रहने और रिफंड के लिए आवेदन करने की सलाह दिया। धन्यवाद दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आप आगे भी ऐसी जानकारी प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।